जिला मुख्याले में संचालेत उत्करस्ट विद्याले मन्ला जहाँ पर प्रवंद समीती के अध्यक्ष स्वयम कलेक्टर मन्ला है नगरपालका की तानाशाही पूर्ण रवये के चलते बच्चों को स्वास्त शिक्षा नहीं मिल पा रही थी जबकि इस स्कूल में करीब 900 से ज्यादा बच्ची अध्यांरत है उन बच्चों के अध्यापन कारके अलावा थेल गूद हेतु मैदान भी विद्याले में है जूकि मैदान में प्रदुशित पानी छोड़ा जा रहा था जिसके कारण पूरा मैदान दलदल और कीचर से सराबोर हो गया था जिसमें इस बज़े से हम ने मुख नगरपाली का अधिकारी महोदय को कई वार निवेदन कर चुके आवेदन कर चुके इस संबन में जब नगरपाल का अध्यक्ष है वोम पाध्यक्ष को जानकारी दी गई तो उन्होंने तुरित कारवाही करते हुए ग्राउन पहुंचने का निड़ने लिया जहां जाकर उन्होंने देखा कि ग्राउन की स्तिती काफी ज्यादा खराब है तता ग्राउन दलदल म परिवर्तित हो गया है अब इसके सुधार के लिए कारिक किया जा रहा है अध्यक जी और हम लोग ने आके यहां पर निरक्षन किया है इंजिनियर जी को भी सांत में लेके आया गया है इनका अभी ततकाल में टेंडर लगाने का निर्णय हुआ है और यह पानी यहां से ले कर सौ मीटर तक की नाली का प्रस्ताओं स्विक्रत किया गया है जिसमें तवरित कारवाही करते हुए अभी कच्ची नाली बना कर मैदान में पानी को जाने से रोका जाएगा इसके बाद टेंडर प्रक्रिया पूर्ण होते ही नाली को पक्की कर नाले से जोड़ दिया रहा है ग्राउन में और इसकूल का ग्राउन है यहां बच्चे खेलते हैं तो निश्ची तोर पर कहीं न कहीं बच्चों को परिसानी हो रही है और हमने हमाई साथ इंजीनियर हैं वो यहां का फूरा देख ली हैं और इसको नाप करके साम तक इसका इस्टिमीट बन पर्मनेंट निकाल रहे हैं इसको कच्ची नाली करवा देते और पक्की करवा देते इसा करवा देते